आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमारे सामने एक प्रश्न है, निम्नलिखित कॉलमों को सुमेलित कीजिए, जिसमें कॉलम एक और दो दे रखा है। कॉलम एक में दे रखा है ए प्रोस्थेटिक समूह, बी सहकारक, सी सह एंजाइम, और कॉलम दो के अंदर दे रखा है एक नंबर पर एनएडी, दो पे हीम, तीन पे जिंक आयन। तो यहाँ पर बात चल रही है एंजाइम की। एंजाइम होते हैं वो प्रोटीनी प्रकृति के होते हैं। एंजाइम है वो प्रोटीनी प्रकृति के होते हैं, लेकिन उस इन, उस एंजाइम में प्रोटीन के साथ में कुछ अप्रोटीनी भाग भी होता है जो उस प्रोटीन के साथ में जुड़ा हुआ होता है। अब ये जो अप्रोटीनी भाग होता है ये तीन प्रकार के हो, हो सकते हैं। पहला है प्रोस्थेटिक समूह। प्रोस्थेटिक समूह प्रोस्थेटिक समूह भी होते हैं जो प्रोटीन के साथ में मजबूती के साथ में या स्थायी के साथ जुड़ जाते हैं, प्रोटीन के साथ स्थायी रूप से जुड़े रहते हैं, वो होते हैं प्रोस्थेटिक समूह। इसका उदाहरण है जो हीम अणु होते हैं वो प्रोस्थेटिक समूह का एक उदाहरण है। दूसरे अप्रोटीनी भाग की अगर हम बात करें तो दूसरा होता है सहकारक। सहकारक जब प्रोटीन के साथ में कोई धातु या आयन जुड़ा हुआ होता है तो वह धातु या आयन सहकारक कहलाता है। यह धातु कोई सा भी हो सकता है, जैसे इसमें जिंक हो गया, कॉपर हो गया। ये क्या है, ये अगर प्रोटीन के साथ में जुड़ते हैं तो ये सहकारक कहलाते हैं। तीसरी अगर हम बात करें तो वो होता है सह एंजाइम। सह एंजाइम सह एंजाइम भी होते हैं जो किसी प्रोटीन के साथ में अस्थायी रूप से जुड़े होते हैं, प्रोटीन के साथ अस्थायी रूप से जुड़े हुए होते हैं तो वह सह एंजाइम कहलाते हैं। इसका जो उदाहरण होता है वह होता है NAD। NAD हो गया, ATP भी इसी का एक उदाहरण है और NADPH2 भी, ये भी सह एंजाइम के अंतर्गत आते हैं। तो अपने जो प्रोस्थेटिक समूह है, प्रोस्थेटिक समूह का उदाहरण हो गया हीम, और ये हीम कॉलम नंबर दो के अंदर दो नंबर पर दे रखा है। सहकारक का उदाहरण हो गया जिंक, जो तीन नंबर पर दे रखा है, और सह एंजाइम है उसका एक उदाहरण है NAD, जो एक नंबर पर दे रखा है। तो ए, बी और सी के लिए सही उत्तर है दो तीन एक। दो तीन एक हमारे जो विकल्प है पहला ही विकल्प इस ये सही है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।